नमस्कार किसान भाइयों, real kisan चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो किसान भाइयों, आज हम जो आपके धान के खेत में दिखाने लाए हैं कि आप जो है ज़्यादा टिलर पाने के लिए और स्वस्थ एकदम ज़बरदस्त ग्रोथ चाहिए अगर धान में, तो आप क्या डालें और क्या ना डालें। जैसे मैंने एक पीछे भी वीडियो दिया है तो उसमें मैंने दिखाया था इसकी कंडीशन। आज मैं इसको दिखाता हूं कि जब से मैंने इसमें जो है ये सब स्प्रे दिया है तब से इसका क्या परिणाम है। तो किसान भाइयों आइए, ज़्यादा समय न गंवाते हुए सबसे पहले आइए आपको धान के पौधे दिखाता हूँ, उसके बाद आपसे बात करें। तो जैसे कि आप देख रहे हैं ये धान का पौधा है, ये देखो एक पौधा है, इसमें कम से कम पचास किले हैं आराम से। अगर हम गिनती करेंगे तो पचास से कम नहीं है। इस तरीके से सारे के सारे किले आप देख सकते हैं इस तरीके से। ये देखो एकदम स्वस्थ और कितना मोटा तना है और कोई रोग नहीं है इसके अंदर। आप देख सकते हैं इसमें कोई रोग नहीं है। कोई भी आप किला उठा लो, इसी तरीके से जबरदस्त इसमें बंच बनी हुई है। और मैं आपको दिखाऊं ज़्यादा गौर से तो इसमें आप देखेंगे कि इसमें जो है जड़ों का विस्तार कितना अच्छा हो रहा है। आप ये ज़मीन के अंदर देखिए, ये जो सफ़ेद सफ़ेद जो आपको दिख रही है ना, ये ये जो आपको दिख रही हैं, ये सब धान की जड़ें हैं। आप किसी भी पौधे के आसपास अगर देखेंगे तो इस तरीके से आपको ये देखने को मिल जाएंगी कि जड़ें इसकी कितनी फैलाव ले रही हैं और कितना शानदार इसमें रिजल्ट आ रहा है। तो ये जो रिजल्ट आ रहा है वो किसकी वजह से आ रहा है और क्यों आ रहा है, तो इसी विषय में आज आपको जानकारी देने वाले हैं। तो किसान भाइयों, अगर कोई किसान भाई हमारे चैनल पर नया आया है तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के निशान को जरूर दबा दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन समय पर मिल सके। आप देखेंगे एकदम शानदार धान खड़ा हुआ है, एकदम हरा, नेचुरल हरा। ये काला नहीं है, ये नेचुरल हरा है, जो होता है कुदरती प्रकृति का जो रंग है हरा, वो है। तो किसान भाई ये इसके ज़्यादा बंच बने कैसे? अब किसी की वो अब इतना ज़्यादा समय नहीं है, नहीं तो मैं आपको ये टेलर, ये देखो आप कोई सा भी आप ये उठा लो, एकदम स्वस्थ है और ज़बरदस्त किला है। कम से कम पचास पचास सात सात टेलर एक एक उसमें है। और इसकी अगर हाइट की बात करें तो आप देख सकते हैं, जैसे मैं ये खड़ा हूँ तो ये लगभग मेरे कमर तक आ गया है। तो हाइट भी इसकी अच्छी हो गई है और ग्रोथ भी अच्छी है। तो अब इसमें हमने डाला क्या है, आज हम इसमें स्प्रे दे रहे हैं, तो मैंने सोचा आप लोगों को अपडेट दे दूं कि ये स्प्रे में हम क्या-क्या देने वाले हैं। तो आइए हमारे साथ और मैं दिखाता हूं आपको कि क्या-क्या हम स्प्रे में देने वाले हैं। किसान भाइयों, ज़्यादा मेरे के पास फ्रॉड बातें आते नहीं हैं, उल्टा सीधा बहुत अच्छी तरीके से आपको समझाएं, जो कि प्रोफेशनल वे में तो आप कहते हैं कि बोलने का तरीका थोड़ा अलग है, तो वो हो सकता है क्योंकि किसान है, हम कोई प्रॉपर यूट्यूबर प्रोफेशनल नहीं है। अगर यूट्यूबर होते तो आपको फेक जानकारी देते रहते। तो आइए हम दिखाते हैं आपको मैंने इसमें क्या-क्या दिया है। तो किसान भाइयों, आज हम जो इसमें दे रहे हैं, इसमें मैंने दिया है जीरो बावन चौंतीस। ये आप किसी भी अच्छी कंपनी का ले सकते हैं, हमारे पास देहात का है तो हम देहात का न्यूट्री का लगा रहे हैं, जीरो बावन चौंतीस। दूसरा मैंने ये दिया है न्यूट्री का, ह्यूमिक पोटेशियम अंठानवे परसेंट, ये किसी भी आप अच्छी कंपनी का ले सकते हैं, इसकी मात्रा भी आपको बताएंगे। तीस, तीसरा जो हमने दिया है वो दिया है ये न्यूट्री का बूस्ट मास्टर। बूस्ट मास्टर ये जो है बाहर का प्रोडक्ट है, आप देख सकते हैं ये मेड इन फ्रांस का प्रोडक्ट है, मेड इन फ्रांस। इतना जबरदस्त ये प्रोडक्ट है कि जिस भी फसल में इसका अगर आप स्प्रे कर दो, चाहे मूंगफली हो, चाहे आलू हो, चाहे कोई भी फसल है, चाहे सब्जी वर्गी है, जबरदस्त फ्लावरिंग, फ्रूटिंग, खुटान, इसका कोई रिकॉर्ड ही नहीं है, जबरदस्त रिजल्ट देने वाला है। और तीसरा हम देते हैं हर बार, इसमें आपको मैं दिखाऊं लौकी, ये एक स्टिकर है और स्टिकर के साथ साथ ये ग्रोथ प्रमोटर का भी काम करता है। ये देहात का है क्योंकि हम देहात का ही माल ज़्यादा बेचते हैं, ये गारंटी का अच्छा होता है, तो इसीलिए हम देहात का, आपको किसी भी अच्छी, अच्छी कंपनी का मिले तो आप उसका डाल लें, ज़रूरी नहीं आप देहात का ही डालें। अब ये हमने कितना कितना डाला है, एक एकड़ खेत में हम जो स्प्रे दे रहे हैं तो इसमें आप ये बूस्ट मास्टर ढाई सौ एम एल बूस्ट मास्टर पहला ये हो गया। दूसरा हमने ये सौ एम एल का लौकी इसमें डाला है जो कि स्टिकर की जगह काम भी करता है, ग्रोथ प्रमोटर का काम भी करता है। तीसरा हमने इसमें ह्यूमिक पोटेशियम 500 ग्राम डाली है। चौथा जीरो बावन चौंतीस इसमें हमने डेढ़ के जी डाला है। ये डेढ़ पैकेट, एक पैकेट ये पूरा है, एक आधा इसमें लाए थे, ये डेढ़ पैकेट है पूरा, डेढ़ पैकेट मतलब डेढ़ के जी हमने इसमें ये डाला है। और इस तरीके से आप लोग क्या करते हैं कि पानी की संख्या सबसे कम लेते हैं। तो मैंने देखो ये 200 लीटर का ड्रम आधे खेत में हम लगा चुके हैं, तो मैंने सोचा आपको लाओ इसका वीडियो का अपडेट दे दूं। ये टंकी रखी हुई है हमारी और आधे खेत में हम लगा चुके हैं। ये पूरा 200 लीटर का ड्रम था, यहाँ तक पूरा भरा हुआ था, आधे खेत में स्प्रे लग गई है, अभी लग रही है बाकी में। तो इस तरीके से ये आप घोल बना लें, 200 लीटर पानी में एक एकड़ में ये सारे आइटम आप मिला के डाल दें तो ज़बरदस्त आपका ये ज़बरदस्त और शानदार ये एक तरीके का टॉनिक बन जाएगा, जो कि आप खेत में डालोगे तो खेत में आपके टेलर की संख्या बेहिसाब धान में होगी। और जब इसमें गबोदे पे आएगा, इसकी स्प्रे फिर भी देंगे जीरो बावन चौंतीस, और जब गबोदा निकल जाएगा उसके बाद जीरो जीरो पचास। आप इसके देखना कितने शानदार परिणाम और शानदार रिजल्ट आने वाले हैं, जिसका कोई मुकाबला ही नहीं है। तो अगर किसान भाइयों, अब मैं आपको दिखाता हूँ स्प्रे भी करके, क्योंकि अगर मैं स्प्रे करके नहीं तो आप देखोगे ऐसे ही। तो ये इस तरीके से आप जो है बहुत अच्छा सा फुहारा वाली स्प्रे मशीन लें, जिससे इसका फुहारा देख रहे हैं ना आप, कितना शानदार बन रहा है। इसमें इस तरीके से ओस सी गिरनी चाहिए। अगर ये महीन बारीक से ओस सी गिरेगी इस पौधे पर तो ये ज़्यादा ग्रोथ का काम करेगा। ऐसा नहीं है कि आप इसमें अनाप शनाप मोटा मोटा बहुत ज़्यादा, तो ये सारी दवाई जो है ना टपक के नीचे आ जाएगी।
लेकिन अगर हम इस तरीके से इसकी स्प्रे देते हैं और अच्छे से ये हम अपना सेट कर लेते हैं नोजल, अच्छी स्प्रे पंप, तो देख रहे हैं आप किस तरीके से ये फुहारा दे रही है। तो इस तरीके से अगर आप स्प्रे देते हैं तो इसमें आपको शानदार रिजल्ट मिलने वाला है। तो किसान भाइयों, जुड़े रहिए आप हमारे चैनल में। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार, धन्यवाद।